किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। किसान भाइयों, अगर आप प्याज की ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको प्याज की फसल को थ्रिप्स से सुरक्षित रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके प्याज की फसल में थ्रिप्स का अटैक हो जाता है और आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो वह आपकी पैदावार को 50% तक कम कर देते हैं। थ्रिप्स पौधे की जो पत्तियां होती हैं उनके बीच में रहते हैं और पत्तियों का रस चूसते हैं। यह सफ़ेद, सिल्वर, पीले या फिर काले कलर में आपको दिखाई दे सकते हैं। अगर आप पत्तियों को ध्यान से देखते हो तो ही आपको यह नजर आएंगे। थ्रिप्स पत्तियों का रस चूसते हैं, जिससे पौधे में पीलापन, पत्तियां मुरझाना, पत्तियां टेढ़ी मेढ़ी होना शुरू हो जाती हैं और कुछ दिनों बाद अगर हम पौधे को देखेंगे तो पौधे की ग्रोथ पूरी तरीके से रुक जाएगी और वह पौधा ऐसा लगेगा कि पौधा पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। इसलिए अगर आपके खेत में एक बार थ्रिप्स घुस जाता है तो वह आसानी से कंट्रोल भी नहीं होता है। इसलिए आपको पहले से ही थ्रिप्स के लिए कीटनाशक दवाओं का प्रयोग समय समय पर करते रहना चाहिए। थ्रिप्स अधिकतर जब भी आसमान में बादल आते हैं उस समय पर लगते हैं, इसलिए जब भी आपके क्षेत्र में मौसम खराब हो उस समय पर आपको थ्रिप्स के लिए कीटनाशक दवाओं का स्प्रे कर देना चाहिए। तो किसान भाइयों, अब बात आती है हमें कौन-कौन सी दवाओं का प्रयोग थ्रिप्स के लिए करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनका हमें इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता है और थ्रिप्स हर किसी दवाई से कंट्रोल भी नहीं होते हैं। तो इस वीडियो में हम तीन चार ऐसी सबसे बेस्ट दवाओं के बारे में बात करेंगे, प्रति एकड़ उनका डोज कितना रखना है, किस प्रकार से उनका प्रयोग करना है, इसके बारे में वीडियो में विस्तार से बात करेंगे। इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें। और किसान भाइयों, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके उसके पास जो घंटी के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे चैनल पे जो नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। किसान भाइयों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा अपने किसान दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अब अगर बात करें हम थ्रिप्स के लिए कीटनाशक दवाओं की, तो आपको हमेशा ऐसी दवाओं का प्रयोग करना चाहिए जिनका रिजल्ट अच्छा मिलता हो। जैसे कि पहले नंबर पर थायोमेथेक्साम 12.6% और लेमड़ा सालोथ्रिन 9.5% के कॉम्बिनेशन वाली दवाई है। अगर हम बात करें कंपनी वाइज तो सिजेंटा की अलिका मिलती है, या फिर आप किसी कम, अन्य कंपनी की दवा का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसका डोज आपको प्रति एकड़ 80 एम एल रखना है और 15 लीटर पानी में आपको 8 एम एल Syngenta alika को डालना है और आपको स्प्रे कर देना है। किसान भाइयों, अगर थ्रिप्स कम लग रहे हैं तो अलिका आसानी से कंट्रोल कर लेगी। अगर थ्रिप्स और ज़्यादा लग रहे हैं तो आप अलिका के साथ इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट वो जो लिक्विड वाली आती है उसका प्रयोग कर लेना है। उसके अलावा किसान भाइयों, दूसरे नंबर पर आपको प्रयोग करना है एमिडाक्लोप्रिड सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू जी। यह भी काफ़ी अच्छी दवाई है। इस टेक्निकल के साथ आपको बायर की एडमायर मिल जाएगी। इसका डोज आपको 50 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से रखना है। अगर थ्रिप्स कम लग रहे हैं तो आप इमिडाक्लोप्रिड सत्तर डब्ल्यू जी का सिंगल यूज़ करें। अगर थ्रिप्स ज़्यादा लग रहे हैं तो आप इसके साथ लेमड़ा साइलोथ्रिन पाँच प्रतिशत का प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप सिजेंटा की कराटे का प्रयोग करें। किसान भाइयों, उसके अलावा जो फिप्रोनिल चालीस प्रतिशत और इमिडाक्लोप्रिड चालीस प्रतिशत वाली जो दवाइयाँ आती हैं उनका भी थ्रिप्स के ऊपर काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखा गया है। इस टेक्निकल के साथ आपको मार्केट में बायर कंपनी की लेजेंटा और गार्डा कंपनी की पुलिस कीटनाशक मिल जाएगी। इनका डोज आपको 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और 15 लीटर पानी में आपको 10 ग्राम बायर लेजेंटा या Gharda police का प्रयोग करना है। आप चाहे तो किसी अन्य कंपनी का भी प्रयोग कर सकते हैं। और चौथे नंबर पर जो कीटनाशक है वह है फिप्रोनिल अस्सी प्रतिशत डब्ल्यू जी। इस टेक्निकल के साथ आपको बायर कंपनी की जंप कीटनाशक मिल जाएगी या आप किसी अन्य कीटनाशक का प्रयोग भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फिप्रोनिल अस्सी प्रतिशत डब्ल्यू जी का स्प्रे करते हैं तो आपकी प्याज की फसल में थ्रिप्स आसानी से ख़त्म हो जाएंगे। और अगर थ्रिप्स ज़्यादा लग रहे हैं तो आप इसके साथ इमिडाक्लोप्रिड का प्रयोग भी कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये चार दवाइयों के बारे में हमने बात की। अगर आपके थ्रिप्स कम लग रहे हैं तो चारों का सिंगल यूज़ कर सकते हैं और अगर थ्रिप्स ज़्यादा लग रहे हैं तो इनके साथ किसी अन्य कीटनाशक को मिलाकर भी आप स्प्रे करोगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।